आपके पास जीवन में सारी सुभधाये हों, सब कुछ अच्छा हो, बच्चे अच्छे, पती अच्छा, पतनी अच्छी, परिवार अच्छा, कुल मिला जुला कि जिन्दगी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप परिशान रहते हैं, आपको सुख नहीं लगता, आपको आ आपके लिए बेहतर रहेगा, सनान के बाद हलकी सुगंध लगाईए, और अगर ये चंदन की सुगंध हो, चंदन की खुश्बू हो, तो बहुती बढ़िया रहेगा, अंगूठे में एक चांदी का छला, राइट हैंड के थंब में, अंगूठे में, शुक्रवार की शाम को एक चांदी का छला पहने, इससे भी लाब होगा, और शुक्रवार को सफेद मिठाई का दान करें, बहतर होगा शिव मंदिर में जा करके, भगवान शिव को सफेद मिठाई अरपिट करें, इससे लाब की संभावनाएं बन जाएंगी, और अपने रिष्टे महिलाओं के साथ अच्छे बनाए रखें, देखिए महिलाओं का और पूर्शों के बीच का जो पक्ष है, या जो महिलाओं का पक्ष है, उसके पीछे शुक्र की बड़ी भूमिका होती है, इसलिए ये बात समझेए कि अगर आप महिलाओं के साथ संबंद अच्छे रखेंगे, तो शुक्र बेहतर होना शुरू हो जाएगा, अब ये जानते हैं कि अगर आपको यूरीन की प्राबलम है, मूत्र विकार है, या मधुमेह जैसी स्थितियां बन गई है, डाइबिटीस जैसी स्थितियां बन गई हैं, तो इसमें शुक्र को कैसे बेहतर करें ताकि शुक्र को शूरी के लाब हो सके, रोज सवेरे उगते हुए सूरे को जल चड़ाया जाये, ये हमारी परमपरा भी है और इसका वज्ञानिक फाइदा भी जरूर होता है सूरी की रोशनी का सेवन जरूर करें यानि सुबा सूरी को जल चड़ाएं और सूरी की तरफ पीट करके कम से कम दो चार मिनट पांच मिनट बैठें तो आपको फाइदा होगा नियमित रूप से शाम को शुक्र के मंतर का जप करें रोज शाम को शुक्र का मंत्र जपें और मंत्र हुगा ओम शुंग शुक्राए नमहा ओम शुंग शुक्राए नमहा इस मंत्र का रोज शाम को 108 बार जप करें और दोपहर के भूजन में दही का प्रियोग जरूर करें सफेद रंग का ओपल धारण करें देखिए, डाइबिटीज के मामले में ओपल बड़ा कारगर रत्न माना जाता है और ऐसा मेरा स्वैम का भी अनुभव है कि ओपल अगर आपको थोटा भी सूट करे और अगर आपको diabetes को control करना हो तो ओपल पहनने से diabetes control में आ जाती है लेकिन अगर आपको diabetes है तो हीरा पहनने से बचियेगा क्योंकि अगर आप diamond पहनेंगे तो उससे diabetes को control कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा अब मान लिया कि शुक्र की वज़ा से आखों की समस्या हो रही है यानि शुक्र की दशा आपकी चल रही है अंतर दशा है प्रतंतर दशा है और उस दशा की वज़ा से आपकी आखों में problem आ रही है क्या उपाय करें कि आखों से जुड़ी हुई जो समस्या है वो दूर हो जाए वो ठीक हो जाए पहली बात ये है कि सुब़ जल्दी उठने का अभ्यास करें प्राता काल जल्दी उठें सफेद रंग के वस्तरों का प्रियोग करें वाइट कलर के कपड़े अगर आप पहनते हैं ज्यादा तो आपको फाइदा होगा और जब भी नहाते हैं नहाने की बाल्टी में एक धकन दो धकन गुलाब जल डाल करके तब स्नान करें अंगुलियों के नाखून बड़े न करें कि आपके नाखून बहुत बड़े हैं और बहुत सारे लोग क्या करते हैं प्राकृतिक नेल कटर का इस्तेमाल करते हैं यानि अपने दातों के नेल कटर का इस्तेमाल करते हैं और आग नाखून चबाते हैं मैं बता दूँ कि ऐसे लोगों की आँखे जरूर कमजोर हो जाती है शुक्र की वज़ा से अगर आँखों में दिक्कत आ रही है तो मून स्टोन या सफेद अमेरिकन डाइमंड धारन करें आपको लाब जरूर होगा अगर आपको चंचल मन की समस्या है या आपकी personality आपका व्यत्त वो बहुत बढ़िया नहीं है क्या करेंगे पहले ये जानिये कि बहुत सारे लोग ऐसी शिकायत करते हैं कि जब मैं पूजा करने बैठता हूँ जब मैं रास्ते में सोचता हूँ जब मैं कोई काम करता हूँ मेरे मन में sexual desires ज़्यादा आती है बहुत आती है और कभी कभी इसकी वज़ा से मन में एक दिक्कत होती है मन में पाप जैसा अनुभव होता है ऐसा लोगों की बहुत शिकायत है बहुत सारे लोग ये पूछते है अगर ऐसी दिक्कत है तो क्या करेंगे रोज सवेरे सूरी के सामने गायत्री मंतर का जब करेंगे सूरी के सामने सुबह गायत्री मंतर का जब करना बहुत अच्छा होगा मन जादा चंचल है तो हीरा आप बिलकुल भी धारन न करें एक सोने का या पीतल का चल्ला दाहिने हाथ की तरजनी उंगली में राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर में अगर आप पहने तो बहुत अच्छा होगा और शुक्र की वज़ा से अगर आपका मन चंचल है और ऐसी स्थिती में आप शशांक आसन करें तो आपको बहुत ज्यादा फाइदा होगा बहुत ज्यादा लाब की संभावनाएं बन जाएगी